नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूँ। तो आज हम जानेंगे मोक्षदा एकादशी 2021 में कब है और इसकी क्या पूजा विधि है, क्या उपाय किए जा सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो में लास्ट तक बने रहिए मेरे साथ रीना किचन रेसिपी। तो मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मोक्षदा एकादशी व्रत किया जाता है। यह व्रत भगवान विष्णु जी को समर्पित है। धार्मिक मान्यता अनुसार इसी दिन भगवान कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था। इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य के पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति होकर कर्मों के बंधन से मुक्ति मिलती है। इस दिन सच्ची श्रद्धा से व्रत रखकर श्री हरि जी का पूजन करने पर व्यक्ति के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। तो इस साल मोक्षदा एकादशी की तिथि और मुहूर्त के बारे में जानेंगे। तो मोक्षदा एकादशी व्रत की तिथि 14 दिसंबर मंगलवार, एकादशी तिथि प्रारंभ है 13 दिसंबर रात्रि नौ बज के बत्तीस मिनट पर और एकादशी तिथि की समाप्ति है 14 दिसंबर रात्रि ग्यारह बज के पैंतीस मिनट पर। एकादशी व्रत का पारण होगा 15 दिसंबर सुबह सात बज के छः मिनट से सुबह नौ बज के दस मिनट पर और पारण के दिन द्वादशी समाप्ति समय है 16 दिसंबर सुबह दो बज के एक मिनट पर। अब मोक्षदा एकादशी की पूजा विधि के बारे में जानेंगे। तो मोक्षदा एकादशी का पालन एक दिन पहले यानी दसवीं तिथि से शुरू करें। दसवीं की रात में सात्विक भोजन ग्रहण करें, फिर अगले दिन एकादशी को सुबह उठकर स्नान करें और एकादशी व्रत का संकल्प लें। अब एक साफ चौकी पर भगवान विष्णु जी की प्रतिमा को पंचामृत से स्नान कराकर स्थापित करें। फिर प्रतिमा के सामने धूप दीपक जलाकर उनकी आराधना करें। पूजा में विष्णु जी को पीले फल फूल नैवेद्य अर्पित करें और भगवान विष्णु जी की पूजा तुलसी के बिना अधूरी मानी जाती है, इसलिए पूजा में उन्हें तुलसी दल या तुलसी पत्र जरूर अर्पण करें तो आपके श्री हरि विष्णु जी की अनुकंपा प्राप्त हो जाएगी। अगले दिन यानी कि द्वादशी को व्रत का पारण करने के बाद दान दक्षिणा देकर व्रत का संकल्प करें। अब हम एकादशी का पारण कैसे कर सकते हैं? एकादशी पारण द्वादशी तिथि को सूर्योदय के बाद किया जाता है। यदि द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले समाप्त हो गई हो तो एकादशी व्रत का पारण सूर्योदय के बाद ही होता है। एकादशी व्रत का पारण हरिवासर के दौरान नहीं करना चाहिए। हरिवासर द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई अवधि होती है। व्रत के पारण का सबसे सही समय प्रातःकाल का है और इसके अलावा मध्याह्न के बाद भी पारण किया जा सकता है।
पारण के दिन पुनः श्री हरि विष्णु जी का पूजन के बाद ब्राह्मण या जरूरतमंद को दान दक्षिणा देकर व्रत का समापन कर सकते हैं। अब मोक्षदा एकादशी के दिन आप कौन-कौन से उपाय है, ऐसे सीधे साधारण से उपाय जिसमें आप घर में रहकर ही घर के मौजूद सामानों से ही आप ये उपाय कर सकते हैं। तो मोक्षदा एकादशी के दिन विष्णु मंदिर में पीले फूलों की माला, कपड़े और पीले अनाज का दान करें। एकादशी के दिन श्री हरि जी को तुलसी के पत्ते से भोग लगाने से मनवांछित फलों की प्राप्ति होती है। मोक्षदा एकादशी के दिन पीपल के वृक्ष पर जल जरूर चढ़ाएं और पीपल में भगवान विष्णु जी का वास माना जाता है, इसलिए इस उपाय से कर्ज मुक्ति होती है। आज के दिन साबुत पान के पत्ते श्री हरि को जरूर अर्पित करें, इससे आपकी आर्थिक तंगी दूर होती है। तो ये थी खास जानकारी आपके लिए कि मोक्षदा एकादशी में आप कुछ ऐसे उपाय करें जिससे कि आपकी घर में सुख समृद्धि बनी रहे। और मोक्षदा ekadashi kab hai, 13 तारीख या फिर 14 तारीख को। तो ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे साथ बने रहिए Reena kitchen recipe and vlogs में। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।